सो हाय दोस्तों, स्वागत करते हैं एक बार फिर आपका हमारी Bol Fatafat फैमिली में। तो भाई घर के अंदर आ गया है एक Elimination Twist. जी हाँ, तो भाई जैसे कि हम सब बात करें, इस बार चार कंटेस्टेंट जो है वो घर से बेघर होने के लिए नॉमिनेटेड है और अब ऐसे में उनके घर में रहना और ना रहना ये डिपेंड करता है Bigg Boss के बाहर की जनता के ऊपर नहीं, Bigg Boss के घर के अंदर जो कंटेस्टेंट बैठे हुए हैं। जी हाँ, अगर हम यहाँ पर बात करें अनुराग की और नील भट्ट की, ये दोनों ही नॉमिनेशन में है और यहाँ पर कहीं ना कहीं नील अगर नॉमिनेशन में है तो उसकी वजह कहीं ना कहीं अनुराग है, क्योंकि अनुराग ने फिजिकल वायलेंस किया था घर के अंदर, जिसके चलते जो है वो उनको तो नॉमिनेशन से सेव कर लिया गया विक्की के थ्रू, लेकिन उनके पूरे जो जर्नी की जो सजा है, पूरे सीजन नॉमिनेशन में रहने की सजा जो यहाँ पर काट रहे हैं नील भट्ट, और ऐसे में नील भट्ट को कम वोट भी मिले हैं। तो अगर ऐसे में मैं बार बार यही बोलती हूँ कि नील भट्ट घर से बेघर होते हैं तो कहीं ना कहीं ये उनके लिए अनफेयर होगा, क्योंकि वो उस सजा का भुगतान कर रहे हैं जो सजा उन्होंने की ही नहीं है, जबकि वो तो Bigg Boss के सबसे ओबीडियंट स्टूडेंट है। अब मेकर्स यहाँ पर अगर हम इस चीज को थोड़ा सा समझें तो मेकर्स यहाँ पर नील भट्ट को मुझे ऐसा लगता है नहीं निकालना चाहते हैं, क्योंकि नील भट्ट जो है अनफेयर तरीके से जो है वो नॉमिनेशन में आए हैं। तो इसके लिए जो है अब ये पूरा का पूरा जो है वो प्रोसीजर जो है वो घर वालों के ऊपर डाल दिया गया और घर वालों से पूछा गया है कि भाई आप किसको जो है वो चाहते हैं कि वो घर से जो है वो बेघर हो जाए। और ऐसे में अब ये बागडोर जो है वो कहीं ना कहीं घर वालों के हाथ में, और अगर घर वाले भी जो है वो नील भट्ट का नाम लेते हैं कि हाँ भाई शो के अंदर उनका जो है वो कंट्रीब्यूशन बहुत कम है, वो जो है वो इतने ज्यादा एक्टिव नहीं है, तो उस बेसिस पर जो है वो नील भट्ट को शो से बाहर निकाला जाएगा, ना कि जो है वो वोटिंग के बेसिस पर कि उनको जो है वो कम वोटिंग मिली है। अब ये भी हो सकता है कि घर वाले जो है इसके अंदर नील भट्ट का नाम ना लेकर ऐश्वर्या का नाम ले दे, क्योंकि ऐश्वर्या के बहुत ज्यादा अभी लड़ाई झगड़े जो है वो घर में मोस्ट ऑफ द कंटेस्टेंट के साथ हो रहे हैं, चाहे वो ईशा हो, चाहे वो अंकिता हो, चाहे वो विकी जैन हो, मुनावर फारूकी के साथ भी हमने उनकी जो है वो एक फाइट देखी थी। या फिर यहाँ पर जो अनुराग डोभाल हैं, अनुराग डोभाल जिन्होंने मनारा को बना रखा है अपना शिकार और भाई विक्की और अंकिता को दे रखे हैं अपने सारे अधिकार, तो ये भी हो सकता है कि अनुराग डोभाल का मोस्ट ऑफ द कंटेस्टेंट जो है वो नाम ले कि इतना ज्यादा कंट्रीब्यूशन उनका भी जो है वो शो के अंदर नहीं है। और अंकिता लोखंडे का नाम मुझे नहीं लग रहा कि इतने ज्यादा कंटेस्टेंट जो है वो लेंगे। तो यहाँ पर अब देखना ये बहुत बड़ा ट्विस्ट होगा एलिमिनेशन के अंदर कि भाई कौन सा कंटेस्टेंट इस हफ्ते जो है वो घर से बेघर होगा, या फिर ये भी हो सकता है कि सलमान खान एक चिंगारी जो है वो सबके दिल और दिमाग में छोड़ दें, क्योंकि यहाँ पर जो कंटेस्टेंट जिस कंटेस्टेंट का नाम लेगा वो साफ साफ जो है एक दूसरे के यहाँ पर कट्टर दुश्मन बन जाएंगे कि भाई इस बंदे ने जो है वो मुझे घर से बाहर निकालने के लिए जो है वो मेरा नाम लिया था। तो कुछ भी ट्विस्ट जो है इस हफ्ते जो है वो घर के अंदर हो सकता है, एक चिंगारी सलमान खान छोड़कर जा सकते हैं और फिर ये भी बोल सकते हैं कि क्रिसमस क्रिसमस के ओकेजन पर जो है कोई भी एलिमिनेशन नहीं होगा, या फिर घर वालों के बेसिस पर जिसको मेकर्स निकालना चाहते होंगे, अगर सभी घर वालों की आपसी सहमति या मोस्ट ऑफ द कंटेस्टेंट उस कंटेस्टेंट का नाम लेंगे जिसको कि मेकर्स भी शो से बाहर निकालना चाहते हैं, तो इस हफ्ते हमें जो है वो एलिमिनेशन देखने को मिल सकता है। तो क्या कुछ कहना चाहते हैं आप मेकर्स के इस ट्विस्ट के बारे में, प्लीज हमें हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। आपके अकॉर्डिंग कौन होना चाहिए घर से बेघर इन चारों में से, वो भी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। और सारे लेटेस्ट अपडेट के लिए हमारे चैनल Bol Fatafat को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें।